हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त, मेरा नाम है कपिल। जैसा कि हम लोग देख रहे थे कि मैं लेकर आया था आप लोगों के लिए HISTORY MCQ की SERIES। आज यह SERIES का तीसरा पार्ट है और हम इसमें देखेंगे नए questions. Exam cracker by kboy, this is my channel दोस्तों, please like and subscribe my channel and share with your friends, जिससे ये प्रमोट हो सके और आप लोगों के साथ साथ दूसरे लोगों का भी इसमें भला हो सके। आइए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चंस को। इल्बर्ट बिल विवाद किसके शासनकाल में हुआ था? The Ilbert Bill dispute took place during whose reign? Answer है ऑप्शन टू, रिपन के काल में। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Which of the following Satavahana king has been called Ek Baman in the Nasik Prashasti? अधोलिखित किस सातवाहन नरेश को नासिक प्रशस्ति में एक बहमन कहा गया है? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन फोर, गौतमी पुत्र सातकर्णी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अशोक के एक प्रांत दक्षिणापथ की राजधानी अधोलिखित में से कौन सी थी? Which of the following was the capital of Dakshinapatha, a province of Ashoka? इसका आंसर है ऑप्शन टू, स्वर्णगिरी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Which of the following Brahmin text describe the coronation? अधोलिखित में कौन सा ब्राह्मण ग्रंथ राज्याभिषेक का वर्णन करता है? आपके ऑप्शन है कौशतकी ब्राह्मण, शतपथ ब्राह्मण, पंचविंश ब्राह्मण, ऐतरेय ब्राह्मण। इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन फोर, ऐतरेय ब्राह्मण। आगे बढ़ते हैं। The Nirankari movement was founded by? Nirankari आंदोलन किसके द्वारा स्थापित किया गया था? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन टू, बाबा दयाल दास। बाबा दयाल दास के द्वारा निरंकारी आंदोलन की स्थापना की गई थी।
दोस्तों यह question previous year related question है और या पीसीएस के क्वेश्चन रहे हैं और या UPSC के भी क्वेश्चन हैं। आप इन क्वेश्चंस को बड़े ही ध्यान से और सावधानी पूर्वक कीजिए। मैं क्वेश्चंस में थोड़ा स्पीड में चल रहा हूँ और आप इनको वीडियो को पॉज कीजिए और आगे बढ़ते रहिए। आगे देखते हैं क्वेश्चन। तलवंडी घराना शास्त्रीय संगीत की निम्नलिखित में से किस विधा से व्यापक रूप से जुड़ा हुआ था या जुड़ा हुआ है? The Talwandi Gharana is widely associated with the which of the following genres of the classic music? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए ध्रुपद। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। The Poona Pact 1932 was an agreement between. दोस्तों पूना पैक्ट एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पैक्ट है, या किन दोनों व्यक्तियों के बीच में हुआ था आपको वो बताना है। इसका आंसर है ऑप्शन ए गांधी और अंबेडकर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who said this Mandu victory was the key of south victory? Mandu विजय दक्षिण विजय की कुंजी थी, या किसने कहा था दोस्तों? इसका आंसर है option D Amir Khusro. When were the special right and privy right of the rulers of Indian princely state abolished? भारतीय रियासतों के शासकों के विशेष अधिकार और प्रीवी काउंसिल को समाप्ति कब की गई थी? दोस्तों आपको मैं इसमें बता देता हूं कि यह इंदिरा गांधी ने समाप्त किया था। अगर आप ये समझ पा रहे हैं कि इंदिरा गांधी ने समाप्त किया था तो आपके लिए यह क्वेश्चन बहुत ही सिंपल हो जाएगा। इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी 1971। 1971 में इंदिरा गांधी ने इसे समाप्त कर दिया था। During the reign of Bindusara, Ashoka won the Avanti Mahajanapada and merged it with the Mauryan Empire. In which text is it mentioned? Bindusara के शासनकाल में अशोक ने अवंती महाजनपद जीतकर मौर्य साम्राज्य में मिला लिया। इसका उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। चचनामा के अनुसार छठवीं और सातवीं शताब्दी में सिंधु देश की राजधानी क्या थी? According to Chachnama, what was the capital of Indus country in sixteenth seventeenth century? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी अरोर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who compose the Mughal period text Masir he Alamgiri?
मासर आलमगीरी मुगल काल का एक साहित्य, इसकी रचना किसने की? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए साकी मुस्तैद खां। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। In what context in what context do the mention of Panahi and Upanaha in the middle Indian history occur? मध्यकालीन भारतीय इतिहास में पनही तथा उपनाह का उल्लेख किस संदर्भ में मिलता है? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी, पनाह से समझ सकते हैं, आज की देसी भाषा में बोलते हैं इनको पनैया, लाइक जूता। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who founded the Adi Brahmo Samaj? Adi Brahmo Samaj की स्थापना किसने की? दोस्तों बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। आदि ब्रह्म समाज, ब्रह्म समाज से रिलेटेड क्वेश्चन आपके UPSC प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस में दिए जाते हैं, कई बार पूछे गए हैं और आगे भी पूछे जाने की इनकी संभावना रहती है। इसका आंसर है ऑप्शन ए देवेंद्र नाथ टैगोर। देवेंद्र नाथ टैगोर ने आदि ब्रह्म समाज की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। In which year the last election to the Indian legislature was held under the government of India Act 1919? Bharat शासन अधिनियम 1919 के अंतर्गत भारतीय विधायिका का अंतिम निर्वाचन किस वर्ष में आयोजित किया गया था? अंतिम निर्वाचन से मतलब है दोस्तों स्वतंत्र भारत के पूर्व यानी स्वतंत्रता के पहले हमने अंतिम निर्वाचन अंग्रेजों के शासनकाल में कब किया था? आपको जानकर वो होगा कि इसमें ऑप्शन डी 1947 तो वैसे ही एलिमिनेट हो जाएगा क्योंकि हमने इसमें कोई निर्वाचन नहीं किया था। इसका आंसर है ऑप्शन सी 1945, 1945 पे हमने अंग्रेजी स्वतंत्रता के अंग्रेजी सेना के अंतर्गत लास्ट इलेक्शन किया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, question number 36। The Khalsa Samachar was founded by which of the following literacy personality? Khalsa Samachar की स्थापना निम्नलिखित में से किस साहित्यकार ने की थी? इसका आंसर है दोस्तों भाई वीर सिंह। भाई वीर सिंह के द्वारा खालसा समाचार की स्थापना की गई थी। The Gandhi Irwin Pact was a political agreement signed by Mahatma Gandhi and Lord Irwin Viceroy of India. इसमें दोस्तों डेट पूछी गई है कि इरविन पैक्ट को महात्मा गांधी और इरविन के बीच में कब किया गया था।
इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, 5 मार्च 1931 को यह किया गया था। <clears throat> आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who among the following was were associated with the introduction of Ryotwari settlement in India during the British rule? लेकिन में से कौन ब्रिटिश शासनकाल के दौरान रैयतवाड़ी बंदोबस्त की शुरुआत से जुड़ा हुआ था? आपको दोस्तों इसके डायरेक्ट आंसर बताने हैं, कौन से ऐसे व्यक्ति थे जो रैयतवाड़ी सिस्टम को इंट्रोड्यूस कराए हुए थे। इसका आंसर है दोस्तों option C, Alexander Read and Thomas Munro. इन दोनों ने भारत में रैयतवाड़ी सिस्टम की शुरुआत की गई थी। अगर आपको पता है रैयतवाड़ी सिस्टम क्या था तो आप मुझे बता सकते हैं ये क्या था, आप इसको कमेंट में लिख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। बुल बिल्डिंग कल्याण किसके राज्य में मंदिर निर्माण में कल्याण मंडप का निर्माण एक उल्लेखनीय व्यवस्था थी? कल्याण मंडप दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन डी, विजयनगर। विजयनगर राज्य में कल्याण मंडप निर्माण एक उल्लेखनीय विशेषता थी। Who recommended for the establishment of first three university of India in Calcutta, Bombay and Madras? Calcutta, Bombay और मद्रास में भारत के पहले तीन विश्वविद्यालयों की स्थापना के लिए किसने सिफारिश दी? इसका आंसर था ऑप्शन सी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who was the English officer in charge of Delhi at the time of the revolt of 1857? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय दिल्ली के प्रभारी अंग्रेजी अधिकारी कौन थे? इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी, जॉन निकोलसन। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। अगर आपको नहीं पता है, आपको ये पता होगा कि दोस्तों 1857 से अक्सर करके ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किस क्षेत्र से किस राजा के द्वारा इस स्वतंत्रता संग्राम में भाग लिया गया था। और कभी-कभी ये भी पूछ लिया जाता है कि ऐसा कौन सा अंग्रेजी शासक था जिसने इन राजाओं के साथ युद्ध किया और इस आंदोलन को दबाया। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who was the viceroy of India at the time of Delhi Darbar? दोस्तों इसमें दिल्ली दरबार के बारे में ये नहीं पूछा है आपसे कि यह कौन सा था। आपको इसमें बहुत ही सिंपल होगा क्योंकि इसमें एक ही आंसर ऐसा है जिसमें उसके समय में दिल्ली दरबार लगा था। आंसर है option B, Lord Lytton. Lord Lytton के समय दिल्ली दरबार लगा था दोस्तों। आगे बढ़ते हैं। Question number 43, by which act the English declared that all officer in India open to merit irrespective of nationality और कलर? किस अधिनियम के द्वारा अंग्रेजों ने घोषणा की कि भारत में सभी अधिकारी राष्ट्रीयता या रंग के बावजूद योग्यता के लिए खुले हुए हैं?
इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी 1833 का चार्टर अधिनियम। 1833 का चार्टर अधिनियम ईस्ट इंडिया कंपनी की चाय और चीनी को साथ सभी मोनोपोली को ख़त्म करता है। इसके बाद यूरोप की और भी कंपनियों को भारत में आकर व्यापार करने का मौका मिला। आगे बढ़ते हैं। Who among the following set up the Hindu Association? निम्नलिखित में से किसने द हिंदू एसोसिएशन की स्थापना की थी? दोस्तों यह भी जितनी भी स्वतंत्रता संग्राम में प्रयोग की गई जितनी भी एसोसिएशन, जितनी भी ऑर्गेनाइजेशन है, आप उनको दिमाग में रखिए और यह कभी भी पूछी जा सकती हैं आपसे। इसका आंसर है दोस्तों option A Shrimati Annie Besant. Shrimati Annie Besant ने द हिंदू एसोसिएशन की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। Who among the following was not associated with the Kakori train robbery case? निम्नलिखित में से कौन काकोरी ट्रेन डकैती के मामले से जुड़ा नहीं था? दोस्तों काकोरी ट्रेन मामला एक बहुत ही बड़ा मामला है जिसके बारे में हाल ही में यूपी गवर्नमेंट में इसमें एक बदल के इसे काकोरी ट्रेन एक्शन भी कर दिया गया है। वीडियो को पॉज कीजिए और अपना आंसर निकालने की कोशिश कीजिए दोस्तों। इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी सुखदेव। दोस्तों सुखदेव इनमें से काकोरी ट्रेन कॉन्स्पिरेसी में सम्मिलित नहीं थे। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। The Simon Commission was formed to review. Simon Commission का गठन किसकी समीक्षा के लिए किया गया था? वीडियो को पॉज कीजिए और क्वेश्चन निकालने की सोचिए। दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन बी आगे के सुधारों के लिए भारत की आयुक्ता, fitness of India for further reforms, क्योंकि वो भारत में कोई भी लेजिस्लेचर के लिए काम तो पहले ही से ही कर रहे थे और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ भारत के लिए वो कॉन्स्टिट्यूशन बनाना चाहते ही नहीं थे। Who coined the name Pakistan? दोस्तों भारत का हिस्सा काट कर पाकिस्तान एक नया देश बनाया था जिसके बारे में हम सब लोग जानते हैं, पर यह पाकिस्तान का नाम किसने दिया था आपको ये बताना है। इसका आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी चौधरी रहमत अली। चौधरी रहमत अली ने पाकिस्तान का नाम सुझाया था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों। ज्योतिबा फुले के सत्यशोधक समाज ने पिछली शताब्दी में क्या प्रयास किया? What did Jyotiba Phule Satyashodhak Samaj attempted in last century? Video को पॉज कीजिए और सोचिए कि ज्योतिबा फुले ने ऐसा क्या किया था।
दोस्तों इसका आंसर है ऑप्शन वे, ऑप्शन वन, नीची जातियों को पाखंडी ब्राह्मण और उनके अवसरवादी शास्त्रों से बचाना। क्योंकि ज्योतिबा फुले का जो आंदोलन था, यानी ज्योतिबा फुले का ये समाज था सत्यशोधक समाज, इसकी स्थापना भी उन्होंने इसीलिए की थी कि ब्राह्मणों का उस समय का पाखंड बढ़ता जा रहा था और वो ब्राह्मणवादी विचारों से बचना चाहते थे या फिर समाज को, दलितों को इस चीज़ के लिए उत्थान करना चाहते थे। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किसने गोल्डन पैगोडा की भूमि कहा जाता है? Which of the following is called the land of golden pagoda? दोस्तों इसका आंसर बहुत ही सिंपल है, इसका आंसर है option one, Myanmar. Myanmar is the known as the land of golden pagoda for its glittering golden pagodas. It is also known as Swarnabhoomi of golden land. इसी के साथ इस वीडियो का एंड होता है दोस्तों। Please like and subscribe my channel. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और सब्सक्राइब my channel. And इसको इम्पोर्टेंस अगर कोई कमी लगती है तो आप मुझे बता सकते हैं।